लोगों के लिए अधार कार्ड जरूरी है और अधार कार्ड के प्रयोग से लेकर इसमें आने वली तुरुटियंग को व्यक्ति स्वय भी ठीक करसकता है इसी के चलते हमीर पुर्ब बजार में अधार के अर्ट के प्रती लोगों को जागरू करने के लिए करमचारी ने दौरा किया हमिर पुर्मेनी सचवाले के बाहर अधार कार्ड में आ रही दिखितों के लावा अधार कार्ड अपडेट अधार एप में कैसे काम करें इन सभी बातों को लेकर लोगों को जागरू किया गया अधार कार्ट के फाइदों को जानने के लिए लोगों ने भी दिल्चस्वी दिखाई हैं आपको बता दे कि युनिक अधेन्टिफिकेशन अथार्टि आफ इंडिया के सहीवोग से करमचानी लोगों को जागरू करने के लिए ये काम कर रहे हैं के देद हमीर पुर्जिला के बोटा बड़सर सुजानपुर जाहू ने दाउन इत्य जगाओं में भी करमजानी ने जाकर अधार कार्ड के प्रति लोगों को जागरू किया है अधार कार्ड के बारे में जागरू कर रहे हैं तालिक ने बताये कि यू आई एडी के दोरा लोगों को यहाँ वहाँ बटने की जिरूरत नहीं है उन्होंने बताये कि हमीर पुर्जिला के सभी क्षित्रों में जाकर लोगों को अधार कार्ड के बारे में जागरू किया जा रहा है आईडी बनाती हैं तो वो आपको अधार कंवे जा रहे आप होटर लेती हैं तो वहाँ भाए जरूरत पढती है तो आप वो आईडी अगर आप Eco बनी रहीं थो गोगे है और हाँ आईडी में ये एक बात बताना चाहूंगा आपका नंबर जो है वो अधार काड़ के साथ अपडेट होना चाहिए क्योंकि उसमें एक OTP आता है जिसके जरीए आपका जिसके जरीए आपकी आईडी बनती है एम अधार में बाकि आज का हमारा ये था कि हमें यहां का जो हमीरपूर का DC आफिस है ये पूरा कवर करना था पूरे लोगों यहां की जो पिछे मार्किट है वो सारी हमने कवर अप करनी है बाकी और आगे भी जाना देखो भोटा चौक बाकी सारे हम यह पिछे से बिलासपूर फिर मंडी आपका फिर सरकागाट सुंदर नगर जा अगर बना है तो उसका अपडेट होगा 5 साल के बाद 5 साल में फिर होगा 15 यह में अगर तू 5 साल से बाद का बच्चा है उसकी 6-7 या उमर है तो उसका सिधा फिर 15 साल के बाद अपडेट होगा